मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कई मुद्दों पर चर्चा की है। वहीं कोरोना की वर्तमान स्थिति के बारे में बताया कि मध्य प्रदेश में अब तक दस डेल्टा प्लस के मामले सामने आए हैं, जिनमें से आठ मरीजों की हालत ठीक है। इसके अलावा लगातार टेस्टिंग की जा रही है और पीक समय पर जितनी टेस्टिंग हो रही थी, वहीं काटजू अस्पताल को लेकर उन्होंने कहा कि आज अस्पताल को का लोकार्पण किया जाएगा। बता दें कि संभावित तीसरी लहर के लिए इस अस्पताल का इस्तेमाल किया जाएगा।
उसी दिन से ये सुनिश्चित किया गया है। अभी तक भोपाल में पांच डेल्टा प्लस के केसेस संज्ञान में आए हैं। टोटल मध्य प्रदेश में दस केस हैं, जिनमें से पांच भोपाल में निकले हैं, तीन उज्जैन में, एक अशोकनगर और एक रायसेन। ऐसे ऐसे टोटल दस केसेस आए हैं, जिसमें से आठ पूर्णतः स्वस्थ हैं। भोपाल में जो नए डेल्टा प्लस के केस आए हैं उसमें दोनों स्वस्थ हैं, होम आइसोलेशन में ही स्वस्थ हुए हैं। एक को वैक्सीन लगा हुआ था और दूसरे को वैक्सीन नहीं लगा था। जिनको वैक्सीनेट जो वैक्सीनेटेड थे उनको एक डोज लगा था, वो भी स्वस्थ हैं, और जो वैक्सीन के कवरेज में नहीं थे वो भी स्वस्थ हैं।